तो आज के topic थोड़ा हटके है। एक्चुअली मुझे इसमें बताना है कि e shram में क्या चल रही है। e shram में जो कमीशन हुआ है, दिया है ना, इसमें अभी आपके सीएससी आईडी से चार्ज बैक कट रही है। मतलब आपको जो कमीशन दिया है वो रिकवरी कर रही है सीएससी की तरफ से, ऐसा नोटिस है। अगर आपके वॉलेट में पैसा नहीं है तो आपका सीएससी आईडी ब्लॉक हो जा रही है। बहुत सारे आईडी ब्लॉक या सस्पेंड हो चुका है e shram charge back recovery के लिए। मतलब ये एक तरीके से गलत हो रही है, आ, मुझे लगता है, मुझे मेरे हिसाब से गलत हो रही है। मतलब आपको जो कमीशन दस हज़ार का अगर आपको कमीशन दिया गया है सीएससी की तरफ से, आपने जो काम किया है उसका तो आपके पास कोई हिसाब नहीं है, और दस हज़ार अगर आपको दिया गया है तो देखिए उसमें चार हज़ार पाँच हज़ार का चार्ज बैक लगा दिया है कि सीएससी ने आपको ज़्यादा पैसा दिया है उसके हिसाब से। अभी बहुत सारे आ, पहले तो आ, पूरा प्रोसेस ही गलत है। सबसे पहले तो अमाउंट डेबिट कर ले रही है वॉलेट से, इसका बाद आपको एक पीडीएफ या आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आपको बता रही है कि आपका इतना चार्ज बैक है, आपको पे करनी होगी, मतलब आपका सीएससी वॉलेट में पैसा रखना होगा। तो पूरा प्रोसेस ही गलत है। और पैसा एक दो वीएलई को नहीं, सभी वीएलई, मतलब एक मतलब डिस्ट्रिक्ट में अगर सौ वीएलई है उसके हिसाब से नाइन्टी वीएलई मतलब नब्बे वीएलई को ज़्यादा पैसा दिया गया है सीएससी की तरफ से। I don't know कैसे हुआ है ये ये सीएससी के जो पूरा प्रोसेस है इसमें ही गलत आ, मतलब गलती है, गलत बहुत सारे गलत गलत है। जैसे विदाउट नोटिस, मतलब नोटिस ना दे के पैसा डेबिट करना, ये भी एक गलत तरीका है, उसको बताना चाहिए पहले, इसका बाद अमाउंट डेबिट करना चाहिए वॉलेट से। जो भी लोग आ, मतलब पैसा जो कमीशन दिया है, आप जितने भी लोगों को कमीशन दिया है, ये जो है आपको मंथली मंथली एक महीने बाद, दो महीने बाद, तीन महीने बाद 2021 से 2022 के अंदर आप लोगों को कमीशन मिला होगा, ठीक है। तो एक साथ उसका चार्ज बैक आ रही है। सीएससी जो नॉर्मली रजिस्ट्रेशन इस पोर्टल से रजिस्टर दो सीएससी इस तरीके से होता है। इसका बाद यहाँ पर ये जो डैशबोर्ड दिया है गया है, इसमें देखो कितना गलत गलती है। इसमें सिर्फ एक बटन लगाया है जिसके थ्रू आप जो है e shram card registration कर सकते हो। इसमें कितना कार्ड आपने बनाया है, कितना कार्ड पेंडिंग है, कितना सक्सेसफुली हुआ है और कितना कार्ड प्रिंटिंग आपने दिया है, कुछ भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन नहीं है मेरे भाई, कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है आपने कितने का काम किया है। अभी उनके हिसाब से वो एक आपको रिपोर्ट देगी और आपको बताया जाएगा कि आपको इतना पे करनी होगी। I don't know बाद में क्या होगा। अभी तो हाल ही में जिसके वॉलेट में पैसा है एक नंबर उसके वॉलेट से डेबिट हो रही है, और डेबिट होने के बाद अगर फिर भी मतलब आपको अगर दस हज़ार का चार्ज बैक लगाया है और पाँच हज़ार आपके वॉलेट में है, पाँच हज़ार नहीं है, अगर उस वो भी अमाउंट आप अपने सीएससी वॉलेट में नहीं रख रही हो तो आपके आईडी जो है ब्लॉक हो रही है या सस्पेंड हो रही है, ठीक है। जब तक आप पे नहीं करेंगे तब तक आपका आईडी ओपन नहीं होगा।
अगर ये तरीका सीएससी करेगा तो मैं दावे के साथ कहता हूँ सीएससी में एक हज़ार अगर वीएलई, अगर नॉर्मली एक स्टेट में अगर दस हज़ार वीएलई है, उसमें से 500 वीएलई काम करने का यज्ञ होगा, बाकी सारा वीएलई का आईडी सस्पेंड हो जाएगा। सीएससी का जो ये तरीका है मैं सब दिखाऊंगा, विथ प्रूफ दिखाऊंगा। नॉर्मली जो दो स्क्रीनशॉट में मैंने दिखाया है उसमें देखिए दो पैसा डेबिट हुआ है, जिसके वॉलेट में पैसा है उसके वॉलेट से ऑलरेडी डेबिट हो रही है। मैं एक पीडीएफ का एक पेज दिखाऊंगा, मतलब पूरा डिस्ट्रिक्ट का नहीं दिखाऊंगा, एक पेज दिखाऊंगा, उसमें नाम मैंने हाइड कर दिया। उसका जो रिकवरी का जो सिस्टम है वो मैं दिखाने की आप लोगों को कोशिश करूंगा। जो पीडीएफ भेजा गया है आपको भी आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर भेजेंगे। अगर आपके सीएससी वॉलेट में पैसा है उसको जल्दी से उठा लो, अगर कट गया है तो तो मुश्किल है। बाद में सीएससी क्या करेगा पता नहीं है, इसका क्या सोल्यूशन होगा ये तो बात की बात है, लेकिन पहले वो आपके अमाउंट से पैसा रिकवरी कर रही है, मतलब डेबिट कर रही है विदाउट नोटिस, कुछ भी आपको बताएगा नहीं, कुछ भी रिपोर्ट भेजेगा नहीं, पैसे पहले डेबिट किया जाएगा, इसका बाद क्या सोल्यूशन होगा इसका बाद में देखा जाएगा। लेकिन अभी जो है वॉलेट से पैसा डेबिट हो रही है। तो e shram card का जो पूरा प्रोजेक्ट का काम सीएससी ने किया है ये गलत तरीके से, मेरे हिसाब से गलत तरीका है। पहले उनको प्रॉपर रिपोर्ट शो करवाना चाहिए था। अगर प्रॉपर रिपोर्ट होता तो अगर पैसा ज़्यादा आते तो वीएलई खुद ही रिपोर्ट करते कि सर मैंने इतने पैसा का काम किया है, मेरे पास ज़्यादा पैसा आया है, तो खुद ही रिपोर्ट करते। लेकिन जो पैसा आया है ये एक हज़ार, दो हज़ार, ढाई हज़ार, पाँच हज़ार करके पैसा आया है, इस तरीके से अमाउंट जो है आया है, तो उस अमाउंट को रिकवरी पॉसिबल नहीं है, ये सही तरीका नहीं है। मैं यहाँ पर एक पेज ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके से पीडीएफ भेज रही है, पूरा डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आपको अपने आपके ग्रुप में शेयर कर रही है, ठीक है। तो नाम मैंने हाइड कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर का, इसके हिसाब से सीएससी के हिसाब से पाँच हज़ार पाँच सौ दो रुपये का काम हो, आ, हुआ है उसके, और आठ हज़ार सात सौ एट्टी फोर रुपीज़ ये पे कर दिया है। मतलब ये इसको अभी तीन हज़ार three thousand two hundred eighty three rupees और भी पे करनी है, मतलब पे करना है सीएससी के हिसाब से। लेकिन रिकवरी डन, मतलब सीएससी ने ऑलरेडी उसके वॉलेट से पैसा डेबिट कर लिया है मेरे भाई। ऑलरेडी तीन हज़ार three thousand two hundred eighty three rupees already debit हो चुका है उसको वॉलेट से, सीएससी के वॉलेट से उसका डेबिट हो चुका है। देखिए सीएससी के हिसाब से इस बंदे का फिफ्टी नाइन थाउजेंड सेवेंटी रुपीज़ उसके हिसाब से काम हुआ है, और सीएससी ने ninety five thousand seven hundred twenty two rupees pay किया है, और उसको अभी भी पे करनी है three thirty six thousand six hundred fifty fifty two rupees.
और उसके वॉलेट में जो पैसा था two two thousand nine hundred seventy rupees जो पैसा था वो डेबिट हो चुका है। अभी भी उसको इतना रिकवरी बैलेंस देना है, thirty three thousand six hundred eighty rupees, eighty two rupees उसको देनी है सीएससी के हिसाब से। रिपोर्ट कुछ दिया नहीं, इस तरीके से आपको अभी पीडीएफ दे रही है और पैसा आपको पे करनी होगी, नहीं तो आपका सीएससी आईडी ब्लॉक हो जाएगा। अभी इसका सोल्यूशन क्या होगा ये तो बाद में पता चलेगी, लेकिन लेटेस्ट जो खबर है यही है। अभी धीरे धीरे इस सभी का जो धीरे धीरे इसका देखिए, कुछ बंदे ने दो चार दस किया है, मतलब उसको अस्सी रुपया नब्बे रुपया कमीशन जो मिला है, सिक्सटी वन रुपीज़ हुआ है उसका, उस सीएससी के हिसाब से उसको एट्टी थ्री रुपीज़ दिया गया है, ट्वेंटी टू रुपीज़ उसको अभी भी पे करनी है। मतलब इतने लोग कैसे, मतलब इतना कैसे आप लोग ज़्यादा पेमेंट कर रही हो और उसका रिपोर्ट नहीं है ना, सबसे गलती है वो आपका पोर्टल में सीएससी के जो पोर्टल है, e shram card registration का जो पोर्टल है, उसमें अगर प्रॉपर रिपोर्ट होता तो सही है। अगर पैसा उससे ज़्यादा आ रही थी तो सीएससी का वीएलई, मुझे लगता है सीएससी का वीएलई खुद ही रिपोर्ट करते कि सर मेरा दस हज़ार का कमीशन हुआ है, मतलब इसमें फिफ्टी नाइन थाउजेंड जैसे कमीशन हुआ है, नाइन्टी फाइव थाउजेंड मेरे पास आया है, तो खुद ही वो अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को बता देता तो पहले इसका सोल्यूशन हो जाता। आप लोगों ने कुछ सही से रिपोर्ट नहीं किया है, रिपोर्ट बनाया नहीं अपने पोर्टल में, कुछ सही से आप लोगों ने रिपोर्ट मतलब रिपोर्ट किया नहीं और पैसा डेबिट कर रही हो, ये सही नहीं है। और सीएससी जितने भी आईडी है, जो भी रिकवरी बैलेंस पे नहीं किया है, सब आईडी ब्लॉक हो रही है, सस्पेंड हो रही है। बाद में क्या होगा पता नहीं, लेकिन ये सही तरीका नहीं है। ये डैशबोर्ड में क्या पता चलेगा कि मैंने 2000 e shram card या 1000 या 500 e shram card बनाया है। इतना लोगों ने कैंपेन करवाया है, चार पांच डिवाइस, मतलब मतलब नॉर्मली एक सेंटर में दो तीन डिवाइस होता है, लैपटॉप होता है, उसने अपने बंदे को लेके कैंपेन करवा के काम करने के बाद पैसा उसको मिला है। इसका बाद अगर उसके वॉलेट से डेबिट होने लगेगी, चार्ज बैक अगर सीएससी बोलेगा कि आपको पे करनी है, पैसा देने के बाद रिटर्न देनी है, ये सही तरीका नहीं है। अगर एक साथ पूरा अमाउंट दे दे तो भी सही तरीका मैं बोल सकता था, लेकिन अमाउंट जो दिया है दो हज़ार, पाँच हज़ार, एक हज़ार, क्या ये कोई चिटफंड है कि आपने पैसा देने के बाद अभी रिटर्न रिटर्न मांग रही हो? ये गलत तरीका है। अभी इसका क्या सोल्यूशन आएगी ये तो सीएससी का डिस्ट्रिक्ट मैनेजर या स्टेट हेड या गवर्नमेंट ये डिस्कस करके इसका सोल्यूशन अभी निकालेगी। लेकिन अभी का सोल्यूशन है, अगर आपके सीएससी वॉलेट में पैसा है और लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आपके वॉलेट से पैसा डेबिट हो जाएगा। तो बेहतर ये होगा आप सीएससी वॉलेट से पैसा अभी उठा के अभी कुछ दिन वेट करो, इसका क्या सोल्यूशन आता है देखने के बाद ही इसको जो है हम बताएंगे और इसका क्या सोल्यूशन होता है, क्योंकि हमें भी चार्ज बैक इशू आया है तो हमने भी सीएससी वॉलेट खाली कर दिया है। अभी सीएससी में कोई भी आईडी में हम काम नहीं कर रहे हैं। तो यही था लेटेस्ट नोटिफिकेशन।